इस प्रसिक्षन मॉड्यूल के प्रथम सत्र में हम समझते हैं कि गरीबी मुक्त आजीवी का उन्नत पंचायद संकल्प को हासिल करने हितों किये जाने वाले प्रयासों के बारे में गरीबी मुक्त आजीवी का उन्नत पंचायद कैसे बना सकते हैं इस पर कुछ अनुभव प्रक्रियाओं को समझेंगे जिसमें थीन के लक्षों को हासिल करने के सुझाव दिये गए हैं इन सुझावों की मदद से अपने छेत्र और राज्य की परस्थितियों के अनुचार प्रक्रियाओं में आवश्यक बदलाफ करने में मदद मिलेगी याद रखें बहतर आजीवी का प्रबंदन और सामाजिक सुरक्षा को सुनिश्यक करती पंचायत ही गाओं की गरीबी को कम करने की शमता रखती है पंचायत ऐसे गाओं का निर्माण करने में सक्षम है जहां सभी के लिए आजीवी काख के अफसर के साथ विकास और सम्रुद्धी के अफसर हो गौर तलब है कि गरीबी की समस्या और बेरोजगारी का आपस में गहरा सम्रुद्ध है जिसके लिए ठोस कार्य योजना तयार करने की आवर्शक्ता है गरीबी मिटाने और इस्थाई रोजगार के अफसर सुनश्यत करने के लिए आज मानव पूंजी में निवेश करने की जरूरत है यदि कोई पंचायत इस पर कार्य करती है और गरीबी मुक्त पंचायत बनाने का सपना देखती है तो उन्हें ऐसे विकल्प तलाशने होंगे जिससे निर्धन परिवारों की आये में व्रद्धी हो और समाजिक स्थुरक्षा सुनश्यत की जा सके गरीबी मुक्त पंचायत की परिकल्प ना तब पूरी होगी जब सभी पात्र लाभारती सामाजिक स्थुरक्षा योजनाओं से जुणे सभी के पास आजीविका के विविद साधन हों सभी पात्र परिवारों के पास जॉब कार्ड उपलब्ध हों और सभी सक्रिय जॉब कार्ड धारकों को रोजगार की उपलब्धता पंचायत तरा रही हों पंचायत में सभी परिवारों का नामांकन पीडियेस अंतर्गत पात्रता आधारत राशन कार्ड की उपलब्धता सुनेश्यत हों पंचायत में सभी पात्रनाग्रिक, आयुश्वान भारतकार्ड योजना के इंतरगर कबरिच किये गए हो। पंचायत में सोयम सहायता समुहू और किसान समुह सदस्यों को सामुहिक या व्यक्तिगत उद्यम योजनाओं से जोड़ा गया हो। पंचायत में किसानों का केंद्र एवं राज्य आधारित पोर्टलों पर पंजियन हो जिससे किसानों को प्रधानमंत्री किसान संबान निधी जैसी संबंधित योजनाओं का लाभ मिल रहा हो पंचायत में सिटिजन चार्ट के नुसार सेवाओं तक पहुँच हो आईए हम देखते हैं कि पंचायत प्रतनिद्यों और आमजन का इस बारे में आखिर क्या कहना है पंचायत है इस्थानी सरकार है जो आम लोगों को व्यक्ति गत लाब दे सकती है पंचायत के जो विकास के कारे हैं वो लोगों के सयोग से ही हो सकता है इसके लिए बहुत जरूरी है कि ग्राम पंचात के पास में अपना डाटा हो। जैसे जन्म, पंजियन, रत्यों-पंजिवन, विभापंजियन, गरभी रेखा की सूची, पेंशन के पात्र, पेंशनों की सूची, अविश्मान कार्ड़ों की शूची, ये सभी प्रकार का डा आमुहिक परिसंपत्तियों के निर्मान करने की अपार संभावना है जीपी डीपी एक ऐसा माध्यम है जिससे वन्चित परिवारों की आजिवी का सुद्रण करने के लिए हमें बहतर अउशर प्रदान करती हैं हम सब दिदिया मिलकर यहां गडवेश तयार करती हैं सबसे पहले हम यह जगह के लिए ग्राम पंचायत में ग्राम सभा के अंदर यह प्रस्ताव रखा गया कि हमें कोई जगह मोहिया कर आए जाए जहां हम दिदिया मिलकर सिलाई का काम कर सकें ग्राम पंचायत द्वारा हमें यहां अत्रिक्त भवन दिया गया जहां हम दीदिया मिलकर गड़वेश की सिलाई करती हैं और हमारी आजी विगा को बढ़ाती है मैं केपी राजोरिया मुख्य कारिपबला नदिकारी जनपत पंचायत खाते गाँ जिला देवास ऐसा कि जो पंचायतों का रोल कारियोजना बनाने से लेकर उसका क्रियानवेयन तक बहुती महत्पूर्ण रोल है उसके लिए जो शाशन की मंशा है कि लोगों में जागरूपता हो लोगों का आर्थिक है उन समझिक विकास हो इसके लिए सरवांगियन विकास के लिए जो लाइन डिपार्टमेंट से उनका भी समनवे बहुत आवश्यक है इस काम को प्रभावी रूप देने के लिए बिविन विवागों के योजनाओं का अभिसरन करके प्लान बनाये जाए तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा, लाबदायक होगा और शाषन की या योजना की जो मेंशा है उसके पूरती हो सकी पंचायतों में ये सभी कार्य तभी संभाथ हैं जमिन की सुनुशितता पंचायत सोयम करी गाओं के वंचित और हाषिये पर जीवन जीने वाले परिवारों की पहचान कर उन्हें प्रार्थ मिक्ता क्या धार पर राज्ज एवं केंदर सरकार की पातरता प्राप्त योजनाओं का लाभ पोँछाना ग्राम में संच्वालिक महिला समुहों द्वारा तैयार ग्राम गरीबी उनमूलन योजना अंतरगत पात्रता आधारत आजीविका एवं समाजिक सुरक्षा योजनाओं को लागो करना कुशल एवं अकुशल श्रमिकों का पंजी करन कुशल विकास है तू एक छुक व्यक्तियों की पहचान कर संबन्धी वार्ट एवं महिला सभा का आयोजन करना गरीब और कमजोर वर्ग के लोगों को साल भर रियायती मूलने पर परियाप्त राशन की उपलब्धता को सुनिश्चत करना जला कौशल केंद्र के माध्यम से कौशल मान्चित्रन करना और प्रसिक्षन कैम्पों का आयोजन करना किसानों की आय एवं उतपादक्ता शमता को बढ़ाने के लिए कृशी विशिश्यद्य संस्थाओं एवं विभागों के साथ समनवय इस्थापित करना जी पी डी पी निधियों और कारिक्रमों का योजना के सर पर अभी शरण करना आईए हम जानते हैं कि करीबी मुक्त और आजीवी का उन्नत ग्राम पंचायत बनाने में इस्थानी कारिकरताओं का क्या नजरिया है यह देखने में आया है कि पंचायते जो है वो हमेशा मनलब इस प्रकास डर जाती है कि वी पी आर्पी में तो इतनी सारी मांगे आती है तो हम पंचायतों से इन मांगों को पूरा कैसे करेंगे तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि VPRP के अंदर जितनी भी डिमांडे आती है देखे एक तो उसमें पातरता की डिमांड होती है पातरता वाली मांगों के लिए पंचायतों को क्या करना होता है कि सिर्फ वो दस्तावेजों को पूरा देखना होता है, समझना होता है, दस्तावेजों को वेरिफिकेशन करना होता है, और संबंदित के माध्यम से वो उसको अपलाई करवा सकते हैं, और उसमें उनको कोई रिसोर्स नहीं देना है, उसका कोई बजट उपयोग नहीं होता है दूसरा इसके अंदर जो आजिविका की योजना आती है अब आजिविका में भी पंचायते उन्ही योजनाओं को ले सकती है जो की नरेगा से की जानी है इसके अलावा अगर उनकी कोई आजिविका की योजना है तो या तो वो वेक्ति स्वयम से करेंगे या वो समू संगठन इनकुस्द करके को इनकू होता है जयसा कि हम ने यहाँ पर भी है तो यहां पर भी जो पंछायते है चब उनके साथ में इस प्रकार से डिसकेसन किया इस प्रकार से बातचीत की गए इसमें तो बहुत सारी जो पंचायते हैं, उन्होंने इस तरीके से योजनाओं को, VPRP की योजनाओं को JPDP में सम्झेट करके एक पूरा, एक विस्तरत प्लान जो की इप हो Сकती है पंक्षायते, यहा हम कहें द्वारा, जो अपने GPDP का जो निर्मार किया जा रहा है, ऊसके लिए बहुत जरूरी है, जए चिल्फ एक बहतर कारी उजना ही ना बने बलकि उस कारी जना क कसमेश समीच्छा भी हो तो जो महिला संगठन है उनके द्वारा मासिक बैठकों में इस जीपीडीपी की समीच्छा होनी चाहिए पंचायतों की जो समीतियों की या पंचायतों की अपनी जो मासिक बैठक है उसके दोरान इस जीपीडीपी की समीच्छा होनी चाहिए साथ ही साथ जो तो हर तिमाही पे जो ग्राम सवाय होती है उसमें भी GPDP की समीच्छा होनी चाहिए उसकी वज़य यह है कि हमने जो काम तै किये थे उसमें से कौन से काम हो पाए और कौन से काम नहीं हो पाए और जो नहीं हो पाए तो उनके पीछे वज़य क्या रही यह उस समुदाय को जानन कि क्या बजय रही जो हमारे ये काम नहीं हो पाय कहीं पर किसी प्रिकार के आबिधन की जरूर कमी है या कहीं पर डिपार्ट्मेंट को ओर ज्यादा हमें कन्वेंस करने की जरूरत है पंचायत के पिटिजदी सामुई गूरूप से जाके डिपार्टमेंट से बाचीत करें और अपने जो नियोजन प्रिक्रिया के अंतरगत जो नियोजित कार हैं उनको समय सिवा में पूल कराना ये उनकी जिम्मदारी के बड़ा हिस्सा है एक महात्पूर बात जो जरूरी है वो ये है कि निर्णा ये निर्मान निगरानी की प्रिक्रिया में समुदाय के हर वर्ग की भागेदारी बहुत आवश्यक है पंचायतों को अपने स्तर पर इन सभी वर्गों को सशक्त बनाना होगा महिला सोयम सहायता समुहों एवं उनके परिसंखों को किसान उत्पादक समुहों को बैंक समबाताताओं एवं CSC को ग्रामिस्तर पर समुदाय स्त्रोत सदस्य जैसे गैंक सकी, पशु सकी, किसान मित्र आदी हो तो क्या आपकी कारी योजना में इन सभी बातों का समावेश है क्या आपकी GPDP में उक्तकारियों को पूरा करने की समय सीमा तै की गई है इन कारियों को पूरा करने वाले जिम्यदार व्यक्तियों विभागों के नामों को चिन्हित कर लिया गया है इन सभी बिंदूओं पर काम करने के बाद निश्चित ही पंचायते खुद को गरीबिमुक्त और आजीविकायुक्त पंचायतों के रूप में खुद को विक्सित कर पाएंगी वन्चित और पात्र परिवारों के लिए तयार की गई योजनाओं के प्रती जागरु कर उन्हें संबंधित योजनाओं का लाब पहुचा कर सशत करती ग्राम पंचायते एक नए भारत के निर्मान में भागिदार बनेगी ग्रामीन भारत को गरीबी मुक्त और आजीवी का उन्नत बनाने के लिए युद्ध सर पर तयारी जरूरी है अभी तक हमने समझा कि अपनी पंचायत को गरीबी मुक्त और आजीवी का उन्नत पंचायत बनाने के लिए किस तरह के प्रयास करने की अवश्यक्ता है आईए अब समझते हैं कि इन लक्षों को हासिल करने है तू केंदर सरकार की क्या योजना है बाजार हस्तशेप योजना और मूल्य समर्थन योजना गरीबी मुग्द और आजीवी का उन्नत पंचायद बनाने है तू इन योजनाओं के अतरिक्त राज्य सरकार की योजनाओं का भी उपयोग किया जा सकता है आशा है ये सत्र एक गरीबी मुक्त और आजीवी का उन्नत ग्राम पंजाय संकल्प को हासल करने में मददगार साबित होगा धन्यवाद